Audio Jungle. Audio Jungle.
हेलो दोस्तों, आज हम लोग percentage के पार्ट थर्ड को डिस्कस करेंगे। डिस्कस करने से पहले दोस्तों मैं आपको कुछ कॉन्सेप्ट सिखा देता हूँ। क्या है हमारा कॉन्सेप्ट, आइए समझते हैं। अगर इस बंदे के पास 500 रुपये है और 500 में ये दो टी शर्ट को खरीदता है, ठीक है, क्या बोला मैंने, अगर इस बंदे के पास 500 रुपया है और 500 में ये दो टी शर्ट को खरीद रहा है, अगर ये बंदा सोचे कि मुझे 250 रुपये में टी शर्ट खरीदना है और सेम यही टी शर्ट खरीदना है, अगर ये 500 में जब दो टी शर्ट खरीद रहा है तो 250 में ये कितना टी शर्ट खरीदेगा। दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हो, दोस्तों यहाँ पे पैसा आपका हाफ हो रहा है, तो आपका क्वांटिटी भी क्या हो जाएगा, हाफ हो जाएगा। तो यहाँ पे जब दो खरीद रहा था वो 500 में, तो ये 250 में अब एक ही टी शर्ट खरीद पाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये है मेरा कॉन्सेप्ट। इसी कॉन्सेप्ट पे कैसे एग्जाम में क्वेश्चन आता है percentage में, ये हम लोग समझेंगे। आइए तो फिर स्टार्ट करते हैं। हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, किसी संख्या का 80% क्या होगा अगर 200% का 90 है तो। इसी कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन है दोस्तों, आप percentage के जगह पे रुपया रख लो, आपका भी आंसर आ जाएगा। बट मैं percentage से बताता हूँ इस क्वेश्चन को कैसे solve करना है। आइए सीखते हैं। सबसे पहले मैं इस क्वेश्चन को solve करता हूँ और आपको मैं वो फंडा बताता हूँ जिस फंडा से आपको solve करना है। आइए देखते हैं वो फंडा क्या है। 200% आपका दिया हुआ है 90, ठीक है दोस्तों, इसी कॉन्सेप्ट पे आपका क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। 80% क्या होगा इसी नंबर का, ठीक है। 200% अगर 90 है मेरा तो 100% मेरा 45 आ जाएगा। बट मैं उस मेथड से नहीं जाऊंगा, उस मेथड से जाओगे तो आपका थोड़ा टाइम लग जाएगा। इस तरह के क्वेश्चन को solve करने के लिए जो दिया हुआ हो उसे आपस में डिवाइड करा दो और जो पूछा जा रहा हो उसे आप मल्टीप्लाई करा दो। क्या बोला मैंने, गिवन से डिवाइड और जो पूछा गया हो उसे मल्टीप्लाई करा दो। सबसे पहले इसी कॉन्सेप्ट पे हम लोग इसे solve करते हैं। तो यहाँ पे जो दिया गया है 90 है दिया हुआ हमारा, और ये हमारा 200 है, पूछा गया है हमारा 80, इसे मैं 80 लिख दिया। कैंसिल आउट करोगे आप इसे तो ये आपका आ जाएगा 36, ये आपका आंसर आ गया। अगर आपको ये याद ना रहे कि गिवन से डिवाइड करना है और पूछे गए से मल्टीप्लाई करना है, आप इस क्वेश्चन को तिरछा गुना भी कर सकते हो। क्या बोला मैंने, अगर आपको ये याद ना रहे कि गिवन से डिवाइड कराना है और पूछे गए से मल्टीप्लाई, तो आप इसे तिरछा गुना कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। तिरछा गुना कहने का मतलब क्या है, यहाँ पे आप देखो मैं दिखाता हूँ। 200 आपका percent दिया गया है 90, आपको निकालना है 80%। दोस्तों अगर इसके नीचे कुछ नहीं है तो यहाँ पे 1 है। अब बस आपको कुछ नहीं करना है, इसका मल्टीप्लाई करा देना है आपस में तिरछा करके। आपने यहाँ पे 90 लिया, नब्बे मल्टीप्लाई कराया आपने एट्टी से, आपने यहाँ पे टू हंड्रेड लिया, इसके नीचे में कुछ नहीं था तो आपने वन लिया, आपने इसे सॉल्व किया तो आपका आंसर भी थर्टी सिक्स आ गया, ठीक है। आइए इसी क्वेश्चन को अगर हम दूसरे कॉन्सेप्ट में कैसे solve करें और वो कॉन्सेप्ट क्या है, आइए हम लोग सीखते हैं। यहाँ पे मैं आपको एक लाइन खींच रहा हूँ, लाइन का क्या मतलब है मैं आपको वो भी बताऊँगा। ये ऐसे हो गया, यहाँ पे आपका ये ऐसे हो गया, ये आपका ऐसे हो गया दोस्तों, ये आपका ऐसे हो गया। यहाँ पे आपका कोई नंबर दिया रहेगा, यहाँ पे भी आपका कोई नंबर रहेगा, यहाँ पे भी आपका कोई नंबर रहेगा, अगेन यहाँ पे भी आपका कोई नंबर रहेगा, ठीक है। नंबर कुछ भी हो सकता है दोस्तों, बट आपको ये दिमाग में रखना है, अगर यहाँ पे आपका percentage है तो यहाँ पे भी आपका percentage ही होगा, यहाँ पे अगर आपका वैल्यू है तो यहाँ पे भी दोस्तों आपका वैल्यू ही होगा। इस कॉन्सेप्ट को समझाने का मेरा मतलब ये है कि ये वैल्यू और ये वैल्यू आपस में कट सकता है। कटने का मतलब क्या है, अगर यहाँ पे आपका फोर है, यहाँ पे एट है, तो आप इसे कैंसिल आउट करके वन और टू लिख सकते हो। समझाने का मतलब मेरा ये है दोस्तों। तो ये वैल्यू और ये वैल्यू आपस में कट रहा है। सेम जहाँ जहाँ मैंने डायग्राम बनाया है जो कनेक्ट है आपस में, सेम इसी चीज़ को हम समझेंगे कि जहाँ जहाँ मैंने ये लाइन खींचा है वो वैल्यू आपस में कट रही है। इसका मतलब ये वैल्यू और ये वैल्यू भी आपस में कट रही है, ये वैल्यू और ये वैल्यू भी आपस में कट रही है, ये वैल्यू और ये वैल्यू भी आपस में कट रही है। इसमें सिर्फ आपको ये दिमाग में रखना है कि आपको ये, ये वाली वैल्यू और ये वाली वैल्यू को नहीं काटना है, ये वाली वैल्यू और ये वाली वैल्यू को नहीं काटना है। आपको जो सीधा में दिखे उसे आप काट दो। आइए इस कॉन्सेप्ट को हम इस क्वेश्चन में कैसे अप्लाई करेंगे वो मैं दिखाता हूँ। दोस्तों यहाँ पे आपका दिया हुआ है 200 percent नाइन्टी, ठीक है, मैंने लिख लिया 200 percent आपका है 90, ठीक है, वही डायग्राम बन गया दोस्तों, ये सीधा हो गया। इसके नीचे आपका दिया हुआ है 80 percent, एटी percent यहाँ पे मैं क्यों लूँगा, क्योंकि मैंने बताया यहाँ पे percent रहेगा तो यहाँ भी percent ही लेना पड़ेगा, तो मैंने यहाँ पे ले लिया 80 percent, ठीक है। यहाँ पे आपका ये वैल्यू दिया हुआ है, ठीक है, यहाँ भी वैल्यू ही निकलेगा क्योंकि मैंने अभी बताया कि यहाँ भी वैल्यू होगा तो यहाँ भी वैल्यू ही होगा, ठीक है। तो आपको इसमें कैंसिल आउट कराना है। मैंने बताया कि जो वैल्यू आपस में सीधी दिख रही हो उसे काट सकते हो आप। तो यहाँ पे आप देखो अगर 200 और 90 में क्या कट रहा है, आप इसे ऐसे देखो एक जीरो एक जीरो कट गया, ठीक है। आप इसे ऐसे भी देखो एक जीरो एक जीरो यहाँ से भी कट गया। मैंने क्या बताया कि ये ऐसे भी कट सकता है, सीधा भी कट सकता है, ऐसे भी कट सकता है और ऐसे भी कट सकता है। इसे भी आपस में आपने काट दिया, ठीक है। यहाँ पे आपका आगे बच गया टू, इसे भी काट दो, ये वन बार में, ये फोर बार में। दोस्तों आप यहाँ पे देखो, अब ध्यान से देखना, आपका यहाँ पे वन बच रहा है, यहाँ पे नौ बच रहा है। इसमें कितने का मल्टीप्लाई कराया जाए वन में कि आपका नाइन आ जाए। तो यहाँ पे अगर मैं नाइन से मल्टीप्लाई करा दूँ तो ये मेरा नाइन आ रहा है। बस यहाँ पे भी आपका चार बच रहा है, तो सेम फंडा आपको यहाँ भी लगाना पड़ेगा। यहाँ भी आप इसे नाइन से मल्टीप्लाई करा दो, आपका थर्टी सिक्स आ जाएगा। आइए इस क्वेश्चन को solve करते हैं दोस्तों फ्रैक्शन मेथड से। फ्रैक्शन मेथड में आपको मैं बता दूं कि मैंने आपको पहला और दूसरा वीडियो इसीलिए बताया, पहले वीडियो मैंने बताया कि आपको कैसे percentage टू फ्रैक्शन निकालना है और फ्रैक्शन से कैसे percentage निकालना है। अगर आपने मेरा पहला वीडियो नहीं देखा है तो आप उसे अच्छे से देख लें और प्रैक्टिस भी कर लें। आइए अब इस क्वेश्चन को कैसे फ्रैक्शन मेथड से हम solve करेंगे, आइए देखते हैं। तो दोस्तों सैंतीस सही एक बटा दो percent आपका होता है तीन बटा में आठ। क्या बताया मैंने? सैंतीस सही एक बटा में दो percent होता है तीन बटा में आठ। अगर मैं यहाँ पे लिख लूँ सैंतीस सही एक बटे में दो percent की वैल्यू होती है तीन बटा में आठ। इसी तरह मैं इसे भी लिख लेता हूँ, साढ़े बासठ percent आपका होता है दोस्तों पाँच बटा में आठ। क्या बोला मैंने? साढ़े बासठ percent होता है आपको पाँच बटा में आठ। ये होता है पाँच बटा में आठ। आठ। अगर आपने मेरे पहले वीडियो को देखा होगा तो आपने अच्छे तरह से इसे लर्न भी किया होगा। दोस्तों तीन बटा में आठ दिया हुआ है आपका नौ सौ, पाँच बटा में आठ आपको निकालना है, ये आपको फाइंड आउट करना है। अगर मैंने आपको पहला अगर आपने मेरे पहले वीडियो को अच्छे से देखा होगा तो आपको ये क्वेश्चन समझने में प्रॉब्लम नहीं होगा। मैंने उसमें क्या बताया था कि नीचे वाली वैल्यू के साथ आपको कोई ऑपरेशन नहीं करना है दोस्तों। आप यहाँ पे देखो कि ये आपको percentage निकालना है, आप मान लो तीन बटा में आठ जब नौ सौ है तो पाँच बटा में आठ निकालना है। नीचे वाली वैल्यू सेम है दोस्तों, तो इसमें कोई छेड़छाड़ नहीं करना है। आपको ये आपको ये इसमें दिमाग लगाना है दोस्तों, आपको इसमें ये करना है तीन पाँच कैसे बन गया। अगर मैं यहाँ पे पाँच बटे तीन से इसे मल्टीप्लाई करा दूँ तो ये मेरा पाँच बन रहा है। कैसे देखिए, थ्री को अगर मैं फाइव बाई थ्री से मल्टीप्लाई करा दूँ, ये कैंसिल आउट होके पाँच बना रहा है दोस्तों, ठीक है। अगर आपको ये करने में प्रॉब्लम हो रहा हो तो आप इसे ऐसे भी देख सकते हो कि यहाँ पे तीन है, नीचे भी अगर मैं तीन से डिवाइड कर दूँ तो वन आ जाएगा, फिर अगेन फाइव से मल्टीप्लाई करा दूँ तो मेरा फाइव आ जाएगा। तो अगर आपने यहाँ पे पाँच बटे तीन से मल्टीप्लाई कराया तो आपका पाँच आ रहा है, तो सेम मेथड आप यहाँ भी लगाओ, यहाँ पे भी लगाओ वही सेम मेथड। अगर मैं इसी पाँच बटे तीन को यहाँ भी गुना कर दूँ तो यहाँ पे भी मेरा आंसर आ जाएगा दोस्तों। पाँच बटे तीन को अगर मैं इसे गुना करा रहा हूँ तो ये तीन सौ आ जाएगा, तीन सौ का आप पाँच से मल्टीप्लाई करोगे आपका आंसर आ जाएगा पंद्रह सौ। ये था आपका नया कॉन्सेप्ट दोस्तों। आप इस फ्रैक्शन मेथड को जरूर फॉलो करें दोस्तों, आपका हर कॉन्सेप्ट क्लियर होते जाएगा इस फ्रैक्शन मेथड के थ्रू।
आइए हम लोग वो पिछला कॉन्सेप्ट समझते हैं जो मैंने बताया था। आइए दोस्तों, अब हम लोग इसी क्वेश्चन को दूसरे कॉन्सेप्ट से कैसे solve करेंगे देखते हैं। मैंने यहाँ पे साढ़े सैंतीस percent को तीन बटा आठ में बदल दिया है, साढ़े बासठ percent को पाँच बटे आठ में बदल दिया है। अब मैंने आपको पिछला कॉन्सेप्ट ये बताया था, गिवन से डिवाइड करना है और पूछे गए से मल्टीप्लाई करना है। आपको भी सेम फंडा इसमें लगाना है। सेम फंडा आप जब लगाओगे दोस्तों, इसके नीचे में वन है तो अगर आप इसे इस डिवाइड करोगे तो आप यहाँ पे नौ सौ अपॉन तीन बटे में आठ करोगे। दोस्तों अगर आप इससे मल्टीप्लाई करोगे यहाँ पे फाइव बटे एट से, तो ये आपका एट से एट कैंसिल हो गया दोस्तों। और उसके बाद आपका तीन सौ आ गया, तीन से कट गया तो ये आपका थ्री हंड्रेड आ गया। आपने इसे मल्टीप्लाई कराया, आपका आंसर आ गया दोस्तों पंद्रह सौ। सेम आंसर आया दोस्तों, कॉन्सेप्ट अलग है, ठीक है। आपको अब समझना है कि आप किस कॉन्सेप्ट को कहाँ यूज़ करोगे, बट मैं आपको प्रेफर करूँगा कि आप फ्रैक्शन वाले मेथड को जल्दी से जल्दी उसे ही सीख लें। दोस्तों अगर आप इसमें तिरछा गुना से भी आंसर लाना चाहो तो वैसे भी आपका आंसर आ जाएगा, आप खुद से ट्राई कर लेना, आपका आंसर सही आएगा। आइए हम लोग इस क्वेश्चन को समझते हैं और क्वेश्चन को कैसे solve करना है मैं आपको बताता हूँ। ये हमारा क्वेश्चन बोल रहा है, एक छात्र है, यहाँ पे एक छात्र मैंने ले लिया, सपोज कर लो आप ये एक छात्र ही है। इससे पूछा गया 28 percent निकालो किसी संख्या का। इसे पूछा गया 28 percent निकालो किसी संख्या का। मान लो ये आपका संख्या है, इसका 28 percent निकालो, बट इसने गलती से क्या करा, 35 percent निकाल लिया इस संख्या का, तो इसका तो आंसर गलत आएगा ही आएगा दोस्तों। तो इसने जब उस संख्या का 35 percent निकाला तो इसका 210 आया, ठीक है। तो अब क्वेश्चन में ये पूछ रहा है, अगर उसने 28 percent ही निकाला होता तो उसका आंसर क्या आता। तो ये हमारा क्वेश्चन है। आइए हम लोग इस क्वेश्चन को solve करते हैं। solve करने से पहले आप ये भी माइंड में रख लो, 35 percent अगर वो बंदा निकाला है तो उसका 210 आया है। तो यहाँ पे मैं ऐसे लिख सकता हूँ, 35 percent का वैल्यू दिया गया है आपको 210। अगर वो 28 percent निकालता तो उसका आंसर सही आता। अब मुझे निकालना भी है, सही उत्तर निकालें, क्वेश्चन में दिया गया है, तो मैं 28 percent इसका निकाल लेता हूँ। 28 percent क्या होगा अगर 35 percent दो सौ दस है तो। इसमें भी हम लोग पिछला वाला ही कॉन्सेप्ट लगाएंगे दोस्तों। मैंने क्या बताया था, जो दिया गया है उसे आपस में डिवाइड करा दो और जो पूछा गया है उसे मल्टीप्लाई करा दो। यहाँ पे आप सेम कॉन्सेप्ट को यूज़ करो, जो दिया गया है उसे डिवाइड करा दो, तो 210 अपॉन में हो गया 35 इंटू अट्ठाईस। दोस्तों आप इसे solve करोगे तो आपका आ जाएगा 168, ये आपका आंसर आ जाएगा। देखिए इस क्वेश्चन को कैसे solve करेंगे, मैंने जो मेथड बताया था आपको कैंसिल आउट वाला मेथड, तो इस मेथड को अप्लाई यहाँ पे हम कैसे करेंगे वे मैं आपको बताता हूँ। आप सबसे पहले क्या करो, इसे आपस में कैंसिल आउट कर दो।
ये आपका फाइव टाइम्स में गया, सेवन से अगर इसे आप डिवाइड करोगे तो ये आपका थर्टी टाइम्स में गया। अब यहाँ पे आप ये देखो ये कितने बार में मल्टीप्लाई होकर थर्टी आ रहा है। तो यहाँ पे अगर अब मैं सिक्स से मल्टीप्लाई करा दूँ तो ये मेरा थर्टी आ रहा है। तो आप ट्वेंटी एट में भी सिक्स से मल्टीप्लाई करा दो, आपका आ जाएगा आंसर वन सिक्स एट। ये था हमारा मेथड दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो आप इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you.